तो दोस्तो आज हम लोग देख रहे हैं एल्टी ग्रेट परिच्छा से सम्बंद जीएस का पार्ट फोर इससे पहले मैंने जीएस के पार्ट 123 बनाए हैं अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए तता साधी साथ पास वाले बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको नई वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रही तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कौन से क्वेस्चन है तो जैस उसलिए तीन वीडियो में मैंने के डिसकस किया था मैंने मह преступ गजनभी मुहमदगोरी और गुलामवंस की स्थापना के समय कुत्व दीन एवख और इलतितमिस को डिसकस कर लिया था और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इलतुत मिस के बाद के जो सांसक हैं उनके बारे में तो आपको मैं बताना चाहूंगा इलतुत मिसने अपने जीवन में ही अपनी पुत्री रजिया सुल्तान को उत्रा दिखारी किसे खोशित किया था तो दोस्तों इसका अंसार है रजिया सुल्तान को इल्टुत्मिस ने अपना उत्रादिकारी अपने जीवनकाल में ही खोशित कर दिया था क्योंकि वो एक योग सासिका थी इसकी वज़े से नेक्स्ट कुश्चन है रजिय सुल्तान ने कब से कब तक सासन किया तो रजिय सुल्तान का जो सासन काल है सन 1276 से 40 तक माना जाता है और इनका कारकाल बहुत ही छोटा है बहुत ही कम समय तक रजिय सुल्तान ने दिल्ली सल्तनत पर राज किया था रजिय सुल्तान एक मात्र ऐ उनको ये बास्त पसंद नहीं आई कि महला को दिल्ली की सल्तनत की बागडोर दी गई है तो इसकी वजए से वे रजिया के खिलाफ विद्रोय करने लगे और रजिया को अपने पद से हटाने की कोशिस करने लगे तो इसके बाद जब रजिया को ऐसा आउसर आया कि उसको पद से हटा दिया गया तो रजिया सुल्तान ने दिल्ली की जनता से लाल रंग के वस्तर पहन कर दिल्ली की जनता से एक नियाय का गुहार मांगी थी कि हमको सासन प्रदान किया जाए तो इसी कॉंटेक्स में एक क्वेशन है मद्दकाल में किस रंग के वस्तर पहन कर नियाय मां तो उसके खिलाफ सबसे पहला विद्रोय किस ने किया तो दोसको है लाहॉर के गवर्नर कबीर खाँ यानि कि रजिया की शल्तनत काल में ही लाहॉर के गवर्नर थे कबीर खाँ तो कबीर खाँ ने सबसे पहले रजिया के खिलाफ विद्रोय किया और आगे देखते हैं क्वेश बटिंडा के गवर्नर अलतूनिया तदकालीन पंजाब के छेतर का एक हिस्सा है, तो बटिंडा के गवर्नर जो अलतूनिया थे, उन्हों ने सबसे प्रमुक विद्रोय किया था, रजिया की विरुद, आगे देखते हैं, रजिया की साधी किस्टे हुई थी, तो अलतूनिया ने ही कुछ सर्तों के साथ, रजिया से साधी कर ली थी, तो दोस्तो इसका अंसर हो गया है, रजिया की साथी किस्टे हुई, अलतूनिया से, तो दोस्तो ये जो क्वेश्चन से हैं, एक सीरीज के एकोर्डिंग में आपके लिए बना रहा हूं, कोई ऐसी क्वेश्चन नही ने क्वेश्चन देखिए, रजिया सुल्तान के बाद दिल्ली का सासक कौन बना, तो दोस्तो रजिया सुल्तान के बाद दिल्ली का सासक बहराम साय बना, ने क्वेश्चन नायाब ए मामलिकात का गठन किस्ट ने किया, तो बहराम साय नहीं नायाब ए मामलिकात का गठन कि इसके बाद मुगलवन्स का अगला सासक नासुरुद्दीन महमूद बनाया गया नेक्स्ट देखिए बलवन को उलूग खां बलवन को उलूग खां की उपादी किसने प्रदान की तो दोस्तों बलवन जो की दास था नासुरुद्दीन महमूद की ही सेना में तो उसको उलूग खां की उपादी नासुरुद्दीन महमूद नहीं दी थी, जिसकी बात हम देखी यहाँ पर कर रहे हैं, नासुरुद्दीन महमूद, तो बलवन को यह उपादी प्रदान की थी, और दीखी क्या हुआ, बलवन ने अपनी लड़की की साधी किस के साथ की, तो उसी सेनापती जो की बलवन था, बलवन ने अपने लड़की के साथ ही, अपने सुल्तान यानि की नासुरुद्दीन महमूद के साथ की, तथा उसी नासुरुद्दीन महमूद की हस्तिया किसने की, नासुरुद्दीन महमूद जो सासक था, उसकी हत्या बलवन ने कर दी तो देखी किस प्रकार से घटना करम सुल्तान ने अपने साधी की काल में ही किया आगे देखते हैं कुछ क्वेशन्स को बलवन का मूल नाम क्या था जैसा कि आपको पता है नासुरुद्दीन महमूद की हत्या बलवन ने कर दी थी इसके बाद बलवन सुयम ही सासक बन बैठा था दिल्ली सल्तनत का जो की एक योग सासक था तो बलवन अब आगे राज़ करेगा जो की एक प्रमुक सासक है बलवन का मूल नाम क्या है बहुत दीन बलबन का मुल नाम भाओत दिन हो जाएगा नेक्स है बलबन किस जाती का तुर्ग था बलबन इलबरी जाती का तुर्ग था ये सबी प्रिशन नो किसी न किसी परिच्छा में बहुती अच्छी तरी से पूछे गए हूँ और एल्टी ग्रेविट में आने की पूरी-पूरी शंभावना है नेक्स्ट है राजत्यों के सिद्धान्त का पृतिपादन किस ने किया राजत्यों के सिद्धान्त का पृतिपादन बलवन नहीं किया देखिए राजत्यों का सिद्धान्त क्या है इसमें माना जाता है कि राजा जो है वो इस्वर का प्रत्निदी है धर्ती पर इसलिए राजा को सभी सक्तिया प्राप्त है यानि कि बलवन के इंसार प्रत्वी पर इस्वर का नूर या प्रकास की रूप में राजा का यहां पर आगमन होता है जिल्ले इलाई किसे एक आ जाता है तो दोस्तो बलवन को ही जिल्ले इलाई उपनाम से पुकारा जाता है सिजदा तथा पाबोस की प्रथा किस ने सुरू की तो दोस्तो सिजदा तथा पाबोस की प्रथा बलवन ने सुरू की थी सिजदा तसा पाबोस की प्रता क्या है सिजदा का मतलब है घोटने पर बैठकर सुल्तान के आगे सिर्जुका देना तसा पाबोस की प्रता है उसका मतलब है सुल्तान के चरलों को चूमना इन सभी प्रताओं का उसने अपने दरबार में सुभारंब किया और इन सभी प्रथाओं से हुआ है अपने दर्वार में काफी अनसासंसी रहता था बलवन ने किस तरह की नीती अपनाई बलवन ने एक विश्यष प्रकार की नीती अपनाई जिसका नाम है रक्त और लोह की नीती अपनाई उसने अपने राज में कुप्तचर फेलाई और रक्त और लोह की नीती की द्वारा वे बहुती कठोर नियाए विष्था की साथ सासन करता था नेक्स चालीसा का गठन किसने किया था जो की दिल्ली की सलतनत में काफी महत्पोड हूंका निवाती थी उन चालीसा का गठन गुलाम वंस की दूसरे सासक इल्तुत मिसने किया था ठीक है इल्तुत मिसने यहापर ये कुश्यन दिया गया है और उसी चालीसा का दमन किसने किया यानि उसको खतम किसने कर दिया तो बलबन ने किया था जो कि अभी हम लोग बढ़ रहे हैं तो चालीसा का गठन किस ने किया इल्दुतमिस ने चालीसा का दमन किस ने किया बलबन ने ये दोनों प्रशन आप समझेंगे इस चीश को नेक्स्ट है बल्बन की मृत्यू का हुई बल्बन की देखिए मिस्ट्रू 1287 में उसकी 80 वर्स की आयू में हुई थी नेक्स्ट कुश्चन देखिए बल्बन के बाद कौन सा सासक बना तो दोस्तों बल्बन के बाद अगला सासक कैकुबाद बनाया गया तो उसने जलाल उर्दीन फ्रूट को अपना सेनपती भी बनाया बाद में कैकवाद को लकवा मार गया था तसा उसके बाद उसका तीन वरसी ये पुत्र कैवमर्स सासक बना तो यही कुश्यन आगे दिया गया है गुलाम वंस का अंतिम सासक कौन बना तो दोस्तो गुलाम वंस का अंतिम सासक कैवमर्स बना कैवमर्स और नेक्स्ट कॉश्यन देख लेते हैं कैवमर्स की हत्या किसने करके खिलजी वंस की स्थापना की और जिसे खिलजी करांती भी का जाता है दिल्ली सल्टनत में खिलजी करांती किसे कहते हैं खिल जी वंस की स्थापना कोई कहते हैं तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कैकुबाद ने अपना सेनापती जलाल उद्दीन फुरोज खिल जी को बनाया था तो उसी ने जलाल उद्दीन फुरोज खिल जी ने उसकी हत्या कर दी थी कैव मर्स की तो दोस्तो इसका अंसर है जलालदीन कुषित्र जी नेक्स्ट है बलवन ने गड़मुक्तेस्तर मस्जित की दिवारों पर लिखी सिलालेकों में स्वयम को क्या कहा खलीफा का सहायक खलीफा दोस्तो इसलाम धर्म में धर्म का प्रतिनीदी माना जाता था अरब छित्रों में तो वो उसका सहायक अपने आपको मानता था क्योंकि उसने इसलाम धर्म की परचार परसाद में काफी मदद की Next देखिए इल्टूत्मिस ने अपने पुत्र gelmiş में गंगूद का मखबरा कहा बनाया दोस्तो इसका आंसर आपका हो गया दिल्ली उसने नसर आपने पुत्र का मखबरा दिल्ली में बनाया था Next question देख लिजिए मकबरा सैली का जनक किसी कहते हैं तो इसका अंसर है इल्तुतमिस जैसा कि मैंने आपको बताया कि उसने अपने पुद्र का मकबरा दिल्ली में बनाया था तो वो पहला ऐसा मकबरा था जो कि दिल्ली में मनाया गया या भारत में बनाया गया तो इल्तुत मिस ने स्वेम का मकबरा किस परकार की सहली में बनाया था तो इसक्रीच सहली में बनाया था और इसक्रीच सहली में बनाया गया पर्थम मकबरा इल्तुत मिस का ही मकबरा है नेक्ट देखिए इल्तुत मिसने अतारी कीन का दरवाज़ा कहां बनाया था तो अतारी कीन का दरवाज़ा उसने नागवर राजिस्थान में बनाया था ये भी पृशन पूछे जाएगे और मंगोल सासक चंगेज खां का मूल नाम क्या था सुट्यमुचिं था चंगेज खां सल्तनत काल में उसने कई आक्रमण किये लेकिन बलवन ने अपनी कुसलता से दिल्ली सल्तनत पर मंगोल सासकों का प्रभाव नहीं आने दिया लेकिन बाद में काफी प्रभाव रहा तो ये देखी इस वीडियो के आपके कुछ important questions थे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को like और share जरूर करें वीडियो को share जरूर करें जैसे कि आपके सभी friends को benefit मिल सकें तो उमीद करता हूँ एल्टी क्रेड में आपके सभी जीयस की question होते रहेंगे बस आप वीडियो को share जरूर करें तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नवसकार